वो बार बार इसके मन को दोखा देगा कि यह वाई यह करियर चेंज कर यह करियर ठीक नहीं है तेरे लिए तो जिस करियर में आया तो फस गया है यह चंदर ग्रहन दोश होता क्या है कि अगर राहू और केतू एक ही किसी भी हाउस के अंदर विराज़मान हो राहू नाम उन्ष्व्टा दोस्तों मैं अपने स्आल में बहुत स्वागत करता हुए चंदर ग्रहन पाली को बारे होता है यह आध्मी को नुक्सान होता है या आदम को फायदा होता है उस बारे में इस वीडियो के अंतर हम कुल करशा करें तो उस से पहले मैं बताना चाहूंगे कि अगर आपने मेरे लास वीडियो नहीं देखा तो चंदर ग्रहन के उपर किया होता है कैसे होना चाहिए उसके बारे में मैंने पूरा डीटेल में बताया तो आप वीडियो देख लेंगे आपको पूरी इंफरमिशन मिलेगी आज हम बात करेंगे कि हमने अकसर देखा है कि चं सीधा ही एक्जामपल में आपको दिखाता हूँ एक कुंडली के माधियम से आपको बताऊंगा कि कहा होना इसका बेनेफिट है और कहा होना इसका लॉस है तो चलिए सीधा बोर्ट पर चलते हैं मैं कुंडली आप देख रहे हैं ये कन्या लगन की कुंडली है छे नंबर यानि कन्या लगन ठीक है एक चीज में बताना चाहूँगा शायद किसीने पिछले वीडियो ना देखा हो चंदर ग्रहन दोश होता क्या है कि अगर राहू और केतु एक ही किसी भी हाउस के अंदर वि अगर एक साथ हैं जीसे राहू के साथ चंदर मा या केतू किसी भी घर में हैं तो वो बनाती है चंदर ग्रहन यूग कहलो दोश कहलो चंदर ग्रहन दोश बनाती है ठीक है तो यह उता है चंद्रग्राइन दोश अब हम बात करते हैं कि कैसे पॉजिटिव होता है और कैसे नेगिटिव होता है यह करने अलगन की कुंडली देख रहे हैं हम सारे प्लैनेट्स नगा लेंगे मैं कुछ जरूरी प्लैनेट्स डालता हूं जिससे आपको कुछ इंफर्मेशन मिल है जुपिटर जो है गुरू यह दूसरे घर में गुरू दूसरे घर में और जो मंगल है वो है तीसरे घर में इसमें जो है राहू और चंद्रमा यह दोनों जो हैं यह हैं दसमें घर में दसमें घर जो होता है मैं बताना चाहूंगा है प्रोफेशन का करियर का घर होता है यह एक आदमी की प्रोफेशनल स्टेबिलिटी बताता है कि वो किस लेवल तक जाएगा, क्या उसका प्रोफेशन रहेगा, प्रोफेशन में कितना बेनिफिट मिलेगा, कैसे होगा, अब अब देख रहे हैं कि यह जो है कन्या लगन की कुंडली है, तो इसमें जो चंदरमा है है, एक मिनट, अब आप देख रहे हैं कि कन्या लगन की कुंडली है, इसमें जो चंदरमा है, वो है ग्यारमें घर का मालिक, ग्यारमें घर का मालिक का मतलब हो गया, गेंस का, गेंस का मालिक, और बैठा कहा हुआ है वो, दसमें घर में, तो कई बर यह भी सुनने को मिलेग हैं, बहुत खतरना ग्रैन है, और यह जो आदमी का करियर पूरा खतम होगा, यह करियर में आगे बढ़ने ही पाएगा, और इसका जो भाव, जो ग्यारमा भाव होता है, जिसके अंदर प्रॉफिट होता है, गेंस होते हैं, वो दसमें अपने से बारवें में चंदरमा अब राहू चंदरमा देख रहे हैं, तो राहू चंदरमा की यूति है इसके अंदर, अब राहू चंदरमा यूति होने के कारण होना क्या है, कि जो पहले चंदरमा की बात करते हैं, चंदरमा किसके फल देगा, चंदरमा जो होगा, वो ग्यारवे का भी फल देगा, क्योंक नेगटिव हाउस के साथ नहीं नेगटिव हाउस होते है छे आठ और 12 चे पहलेई कोई निक नहीं है यानि चंदर्मा अब देखते है कि रहा हुप जिस गहरीन होटा है एक दो यौज ड़सक घर में है रहो ताफ रहा है अब देखते हैं कि रहु के अपनी कोई identity नी होती अपनी कोई body नहीं होती अपनी body ना होने के कारद राहू जो होता है वो हमیशा उसके फल देता है जो उसके साथ बैखता है या फिर राहू के उपर जिसकी दिरिश्टी होती है मैंने दिर्श्टी वाला एक वीडियो बनाया होगा होती है मतलब वो अपने से पांचु घर में या अपने से साथ में घर में और अपने से नो में घर में देगा दृष्टी तो यानि या जूपिटर की प्लैनेट्स भी लेगा जूपिटर के रिजल्स अब मार्स को देखेंगे तो मार्स की कोंसी दृष्टी होती है मार्स की होती है चार, साथ और आठ चार, साथ और आठ तो उस हिसाब से मार्स की जो दृष्टी हो गई वो कहां हो गई आठवी दृष्टी जो पढ़ेगी वो यहां पढ़ेगी इसी चंदर्मा और राहू के उपर मंगल की दृष्टी पढ़ गई और जुपिटर की दृष्टी बढ़ गई तो राहू के पास तो काफी सारे ब्लैनेट्स हो गए इसका यह मतलब होगए कि राहू काफी घरों के रिजल्ट separately लेगा मगर चंद्रमा के ओपर भी तो पढ़ रही है अगर राहू के ओपर पढ़ रही है तो यह पावर दोनों को बराबर मिलेगी मगर राहू की जो अपनी हाउस हैं वो सिर्फ 10 है और मून के जो है वो 10 के साथ 11 भी है यानि प्रॉफिट भी है तो यह होगा क्या कि जब भ होगा उसको कंफ्यूजन देगी कि यह करियर में लिए ठीक नहीं है वो बार बार इसके मन को दोखा देगा कि यह वाई यह करियर चेंज कर यह करियर ठीक नहीं है तेरे लिए तो जिस करियर में आया तो फस गया है यह तो तो गलत है छोड़ दे इसको जैसे ऐसा होता है कि आदमी बिल्कुल गोल के अपने पास होता है, आदमी बिल्कुल ऐसा होता है कि जैसे 80% तक वो एक अचीवमेंट कर चुका है और 100% पे पहुंचने वाला है, और 80% पे कोई आके उसके मन में वहम डाल दे, क्यों यह तो फेल है, पास नहीं हो पाएगा, तो जब तक ये तो गलत कर रहा है, तो सही नहीं कर रहा है, देख ले, मैं भी कहा रहा हूँ, ये प्रोफेशन ते लिए ठीक नहीं है, और चंद्रमा हो सकता है, क्योंकि दृष्टी जो है, वो जुपिटर की भी है, तो हो ना क्या है कि जो प्रोफेशन हाउस है, इसका बहुत बढ़ा हो प्रोफेशन ही चोटा नहीं क्या है, अगर इसकी रहगा है कि ऑपनी उकात से बढ़ और उकात से बढ़ कर आचा मारेगा, मंगल अपनी time period में उसको power देगा Jupiter अपने period में उसको बड़ा बनाएगा राहू उसको confuse करेगा और जब चंदर्मा का period आएगा वो rise करेगा जब चंदर्मा का period आएगा वो rise करेगा फरक क्या होता है कि राहू का period होता है बड़ा और चंदर्मा का होता है चोटा तो राइस करने के इसके जो चांसेज होंगे वो होंगे कम और परिशान होने वाले या कन्फ्यूज होने वाले इसके जो चांसेज होंगे वो होंगे जारा तो ये वो कहते हैं ने कभी आदमी ना हो पे कभी ना हो आदमी पे तो यह इस तरह की गेम चलेगी इसके साथ लाइफ टाइम यह गेम चलती रहेगी लाइफ टाइम इसको फाइट करना पड़ेगा कि क्या सही है क्या गलत है और यह पास पहुंचते पहुंचते भी 90% पर भी फेल हो सकता है यह आदमी कहीं लोग कहते हैं न 35% पर पास होता है यह 90% पर भी फेल हो जाएगा और ऐसा भी हो सकता है कि यह बिलकुल बहुत अच्छे रिजल्ट्स लेकर है पीरिट्स पर डिपेंड करता है और बाकी के प्लैंट्स के ओपर डिपेंड करता है तो यहां हम इसको यह कहेंगे कि यह जो चंदर ग्रहन यह हो गए इसके लिए स्मेट कर च्छेंड यह जूट है use और पाष़ लिए यह तो यह होता है कि नबे साल के ऊटाकानी ह door शॉक्सेस मिल भी गयी तो आपको भी पता है अज्क पर किसी काम के विए उसके लिए तक यह होगी हो गई वले होता है कि पॉजिटिव कहां है पॉजिटीव कहां पॉजिटिव कि नेगटिव तो चंदर्ग्रैन को इतना सीरिus मत लीजिए है चंदरग्रैन योग बहुत अपने तरफ से मगर उस पौबर से जाद़ा पवरफुल होता ने गजाए ने आपको समयने की ज़रद है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आशागरता मेरे दीगई जानकरी से आपको सही लगेगा तो आप से अलविदा लेता हूँ तब तक के लिए नमस्कार आपका समय शुबरे